मैंने मोबाइल कोर्स भी किया, मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स, सॉरी मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स, सॉरी।
अच्छा अच्छा। <laughs> ओके, ठीक है।
तो वो करके फिर उसके बाद एक शॉप जो होती है रिपेयरिंग शॉप वगैरह पे मैंने जॉब करी।
हम्म।
उस टाइम सबसे पहले मुझे मिलते थे उस टाइम सौ रुपये पर डे। तो उस टाइम ऐसे हालात थे कि मिड डे मील का भी खाना हमने खाया, मिड डे मील सीख रहा था, सीख रहा था मीन्स मैंने यू ऐसे कहीं कोर्स नहीं लिया, कहीं कुछ ऐसा नहीं किया, मैंने यूट्यूब से कर करके कर करके सब सीखा है।
मिड डे मील का खाना। हम्म। काम कर करके सीखा। हम्म।
तीन महीने बाद करते करते काम हमें लगा कि क्या ही बंदे होते हैं कि छोड़ देते हैं जी, तीन महीने हो गए, छः महीने हो गए, या सेल ही नहीं आ रही, या एडसेंस से कुछ हो नहीं रहा, कोई सेल नहीं आई।
हम्म। हाँ। हाँ। तो छह महीने तक कोई सेल नहीं आई।
और ट्वेंटी ट्वेंटी में मेरी जो इनकम पे एकदम हाइक हुआ एफिलिएट की, वो आई seventy seven hundred dollar.
My God.
फिर मैंने BLOGGING भी स्टार्ट कर दी साथ में एक्सपायर्ड डोमेन्स पे।
हम्म हम्म।
फिर मैंने एक डोमेन लिया बारह हज़ार रुपये का, एक्सपायर्ड डोमेन।
हम्म। ठीक है।
जब मैंने स्टार्ट किया उसको, थीम इंस्टॉल कर दी, ब्लॉग डाले, विद इन ट्वेंटी डेज में हंड्रेड डॉलर मेरे एडसेंस से बन गए थे।
हम्म।
तो वो भी सौ डॉलर, फिर अगले महीने पाँच सौ डॉलर, फिर ग्यारह सौ, फिर ग्यारह सौ पचास आए थे।
My हाँ।
अभी इस मंथ, लास्ट मंथ का रेवेन्यू है मेरा आठ हज़ार डॉलर एडसेंस और यूएस का ट्रैफिक।
my God, सिर्फ तीन महीने में।
तो गूगल में अगर आप चेक करोगे तो Copy Paste नहीं दिखाएगा कि आपने इस साइट से कॉपी करा या पेस्ट,
हम्म। Copy paste है पर गूगल को नहीं पता चल रहा है कि Copy paste है।
ये Copy paste है।
भाई साहब कि टोटल कितना अर्न कर रहे हो मंथली?
सर टोटल एस्टिमेट लगा लो।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और इंटरनेशनल BLOGGING सीरीज के नेक्स्ट पार्ट में। और आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो बहुत ही ज्यादा इंस्पिरेशनल हैं। उन्होंने अपने हालातों से लड़कर हिम्मत नहीं हारी। अगर हालात खराब हो जाते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हिम्मत हार जाओ और किस्मत को दोष देने लग जाओ, या फिर आप उससे लड़ो, क्योंकि ये हालात ही हैं जो आपको हीरा बनाते हैं। तो ये इस व्यक्ति ने, जो किशन है हमारे साथ, हालातों से लड़ा और हीरा बना है। तो आज का पूरा वीडियो जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस हिसाब से हालातों से लड़कर आज ये स्थिति में आए हैं। तो चलिए हम स्वागत करते हैं वीडियो में। किशन, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस चैनल पे बुलाने के लिए।
अच्छा, तो किशन, एक छोटा सा इंट्रो अपने बारे में।
सर मेरा नाम किशन सिंह है, मैं लास्ट फोर टू फाइव year से Affiliate Marketing प्लस BLOGGING कर रहा हूँ। मैं और मेरी वाइफ दोनों ही हैं, हम मिल के कर रहे हैं।
मिलके कर रहे हो। और कहाँ से हो तुम?
मैं दिल्ली से ही हूँ, प्रॉपर दिल्ली से ही हूँ।
दिल्ली से। तो कितना, पांच साल से कर रहे हो सारी चीजें?
हाँ, पाँच छः से है।
अच्छा, तो अब है ना, मैं जानना चाहूंगा कि इन सब चीजों की जो शुरुआत हुई, क्योंकि ये थोड़ा सा अनट्रेडिशनल काम है, BLOGGING, Affiliate Marketing, सारी चीजें, तो इनकी शुरुआत कैसे हुई?
और जी। BLOGGING जी जी।
बचपन कैसा था तुम्हारा?
बचपन से नॉर्मल एक मिडिल क्लास फैमिली जो होती है नॉर्मल, पढ़ाई में मन नहीं था <laughs> मन नहीं था <laughs> बिल्कुल नहीं था।
हम्म, पढ़ाई में मन नहीं था? हाँ।
एक्चुअली मैं फेल भी हुआ हूँ, अब कितनी बार हैट्रिक तो लगी हुई है <laughs> जी।
हाँ। अच्छा।
और उसके बाद फिर मैंने मतलब ग्रेजुएट करी।
और जैसे फादर के बारे में बता रहे थे,
फादर्स मेरे, मैं जब साढ़े छः साल का था, साढ़े छः साल का, तो उनकी डेथ हो गई थी जी।
साढ़े छह साल के? हाँ। ओके, तो घर में कैसी सिचुएशन थी उस समय जब?
और उस टाइम फादर थे उस टाइम, भाई भी पढ़ ही रहा था, बड़ा भाई जो है वो पढ़ रहा था।
कितने भाई बहन थे मतलब?
हमारे, मेरी चार बहनें और दो भाई हम, टोटल छः बहन।
हम्म। ओ तो आप आप किसका क्या नंबर था उसमें मतलब फैमिली?
मैं सबसे छोटा, सबसे छोटा।
सबसे छोटा। ओके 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 हाँ।
तो उस टाइम फिर हालत बिल्कुल डाउन से ही चले गए थे का, काफ़ी।
ठीक है मतलब मदर ने सारा सपोर्ट कर रहे थे।
हाँ सपोर्ट।
ठीक है।
फादर भी नहीं थे वैसे इतना सपोर्टिव, पर मदर ही थी, मदर और सिस्टर्स सारी।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उसके बाद फिर भाई ने पढ़ाई छोड़ दी थी जाने के बाद।
फादर के जब डेथ हो गए हाँ।
हाँ, तो उन्होंने स्कूल लिंक छोड़ के फिर जॉब पे स्टार्ट कर दी उन्होंने।
हम्म। तो अर्ली एज में जॉब कर ली थी उन्होंने या फिर?
उन्होंने हाँ पंद्रह साल के आसपास जॉब स्कूल छोड़ के, स्कूलिंग टेंथ क्लास पूरी हुई नहीं थी उनकी, फिर उन्होंने जॉब करी।
पंद्रह साल में ठीक है। हम्म। हम्म ठीक है।
बाकी मैं तो साढ़े छः साल का था उस टाइम, पढ़ ही रहा था, इतना मुझे नॉलेज भी नहीं थी उस टाइम की।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसके बाद फिर धीरे धीरे मम्मी ने ही सब संभाला, बहनों ने, फिर मम्मी ने उनकी शादी वगैरह सब उन्होंने ही किया।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद धीरे धीरे भाई ने जॉब करी, फिर मेन बहनों का हाथ रहा इसमें।
हम्म। हम्म।
तो फिर धीरे धीरे जब मैं इलेवेंथ क्लास के बाद से मैंने फिर कुछ जॉब करी, मैंने फील्ड की जॉब की, एक होटल में भी जॉब करी ऐसी वन मंथ के आसपास, पर वो मुझे छोटी मोटी जॉब की, पर नहीं सेट नहीं हुआ मैं वहाँ पे, पढ़ाई में अच्छा था ही नहीं।
हम्म। हम्म। ठीक है। छोटी मोटी सी जॉब। हम्म हम्म। हम्म। और पढ़ाई में भी अच्छे नहीं थे। <laughs>
तो फिर उसके बाद मेरी ट्वेल्थ क्लियर होने के बाद फिर था मैं क्या करूँ, मैंने मोबाइल कोर्स भी किया।
हाँ। हम्म। ओके।
हाँ, उस टाइम मोबाइल कोर्स ट्रेंडिंग में था, मोबाइल कोर्स किया।
ठीक है।
फिर मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स, सॉरी मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स, सॉरी, तो वो करके फिर उसके बाद एक शॉप जो होती है रिपेयरिंग शॉप वगैरह पे मैंने जॉब करी।
मोबाइल कोर्स मतलब क्या हो गया? अच्छा अच्छा। <laughs> ओके ठीक है। हम्म।
उस टाइम सबसे पहले मुझे मिलते थे उस टाइम सौ रुपये पर डे, वो मिला, वो मतलब बहुत खुशी हुई उस पर, सौ रुपये पर डे मिलता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो भी मैंने करीब दो महीने तीन महीने करी थी।
ठीक है।
फिर एक्चुअली मैंने सोचा शॉप खोलूँ, पर वहाँ पे बहुत कंपटीशन था हमारे जो जिस एरिया में मैं रहता हूँ, तो वो भी नहीं है।
अच्छा। हम्म।
फिर मैंने ग्राफिक डिज़ाइनिंग ये करना, ये नोएडा में सिक्सटी टू, ये आपका जी है ना, जी न्यूज़, उसका ही जी का इंस्टीट्यूट है, वहाँ से किया।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। हाँ।
वो मदर ने कहा, मदर से कहा मैंने, फिर अपनी मम्मी से, उन्होंने जैसे तैसे करके कराया।
हाँ हाँ।
फिर उसी बीच में भाई की शादी भी हुई थी दो हज़ार ग्यारह में।
हाँ।
फिर उसके बाद उनका कुछ इशू चला था शादी का, तो फिर डिवोर्स हो गया, कोर्ट का केस चल रहा था उस टाइम, मतलब सिचुएशन थी बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म, कहते डाउन।
हाँ। हम्म। ठीक है।
तो उस टाइम ऐसे हालात थे कि मिड डे मील का भी खाना हमने खाया, मिड डे मील ऐसा था।
मिड डे मील का खाना। हम्म।
मैं स्कूल से आए, मतलब बिल्कुल डाउन था।
हम्म।
बहनों की शादी हो चुकी थी उस टाइम।
हम्म। हम्म।
वो फिर वो सिचुएशन निकली।
हम्म।
उसके बाद धीरे धीरे फिर मैंने, अब जो मेरे ब्रदर इन लॉ है इस टाइम, उनके पास जॉब करी।
हम्म।
टू थाउजेंड पहली मेन जॉब मेरी वो मिली, उन्होंने उनके पास उन्होंने कंपनी खोली ये BLOGGING, वो Affiliate marketing करते थे, तो उन्होंने फिर अपने पास मुझे जॉब मिला।
हम्म मतलब पहली मेन जॉब होती है। ठीक है। हम्म। ठीक है। जॉब में रख लिया।
तो फोर थाउजेंड रुपीज़ मेरी वो थी।
तो कितने की जॉब थी वो? फोर थाउज़ेंड ठीक है। हम्म।
तो उसके साथ साथ मैं फिर कर रहा था स्टेनोग्राफी।
हम्म।
मेरा था कि मैं गवर्नमेंट जॉब होता ना, एक सिक्योरिटी जॉब पर, पर सरकारी जॉब का ट्रेंड है, उसके लिए मैंने फिर स्टेनोग्राफी स्टार्ट करी।
हाँ सरकारी जो हाँ हाँ हाँ
मैं जॉब भी कर रहा था, स्टेनोग्राफी भी करी।
हाँ हाँ। अब मतलब सीरियस हो गए थे समय तक आते आते थे।
हाँ, कि फिर मैंने कहा कुछ नहीं किया तो फिर गए।
गए हाँ हाँ
तो एक कुछ करना था कि घर वालों पे डिपेंड नहीं रहना और घर वालों को एक जो सिचुएशन पहले देखी है वो ना देखनी पड़े धीरे धीरे।
हाँ हाँ हाँ
तो फिर धीरे धीरे फिर मैंने साइड बाय साइड जो मेरे ब्रदर इन लॉ है इस टाइम, उनके साथ ही जॉब भी करी थी।
हाँ।
फिर उन्होंने मुझे अलग से भी काम दिया था, जो भी अलग से एफिलिएट जैसे घर से ही पार्टनरशिप में काम दिया, वो हमने किया।
अलग से मतलब? पार्टनरशिप में। हम्म।
तो उसी में फर्स्ट मंथ से ही मेरा five hundred to thousand dollar बनने लग गए थे, मेरा शेयर सिर्फ।
तुम्हारा शेयर था मतलब? ठीक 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 है।
बाकी तो हम तीन थे, उनका शेयर मिला के मेरा फाइव हंड्रेड थाउजेंड आ जाता था पहले महीने से ही।
हम्म हम्म। पहले महीने से ही होने लगा। ये किस ईयर की बात है?
ये सर 2016 का एंड था, 17 के आसपास था।
ओके ठीक है। हम्म
उस टाइम चार हज़ार की जॉब और वो दोनों चल रहा था मेरा।
हम्म
तो उस टाइम मुझे मोबाइल लेना था, मोबाइल था ही नहीं मेरे पे।
हम्म हम्म
वो टाटा का जो छोटा सा फ़ोन था ना, वो मेरे भाई ने गिफ्ट किया था फर्स्ट टाइम।
हम्म हम्म
तो उसके बाद फिर मैंने मोटो का एक मोबाइल लिया था नौ हज़ार रुपये का, जब मेरी इनकम फर्स्ट इनकम आई थी।
हम्म हम्म
उसके बाद फिर मैंने बाइक ली, वो बाइक नहीं सॉरी स्कूटी ली थी, स्कूटी उस इनकम से मैंने ली थी सेवेंटी टू थाउजेंड की स्कूटी।
हम्म हम्म हम्म। ओ माय गॉड अच्छा।
हाँ, फिर एक्चुअली मैं सिस्टम था मेरे पे पुराना पुराना सिस्टम था, उससे ही काम करता था।
हम्म हम्म।
फिर लैपटॉप लिया था फिर मैंने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का, उसी अर्निंग से, एफिलिएट अर्निंग से।
<laughs> अफिलिएट नहीं क्योंकि सैलरी तो कुछ भी नहीं थी।
एफिलिएट सैलरी तो कुछ भी, सैलरी तो फोर थाउजेंड थी <laughs> टाइम पास थी सर।
टाइम पास दिया हाँ।
वो लेके फिर जो सिचुएशन थी वो हमारी कोर्ट का केस फाइनल हुआ भाई का, हाँ वो फाइनल हो गया था, उसमें कुछ पैसा गया था।
भाई वाला हाँ।
फिर वो हम पे सिक्स टू एट लाख का कर्जा हो गया था भाई का।
भाई के कारण केस के कारण।
हाँ वो भी वो उस टाइम हो गया था जो बहुत सारा केस में लगा था।
हम्म हम्म।
आ, उसके बाद वो वो भी फिर रीपे, तो वो करते करते काफ़ी टाइम फिर मेरी जॉब लगी 2017 में।
रीपे करना पड़ा। हम्म। अच्छा ये जॉब छोड़ दी फिर।
ये जॉब मैंने फिर डेढ़ साल से ऊपर करी थी यहाँ पे।
हम्म हम्म।
फिर मेरी वहाँ पे लगी एन एच I में, नेशनल हाईवे में, सोलह हज़ार रुपये की।
हम्म।
फिर मैंने वो ज्वाइन करी, वहाँ पे भी मैंने
ओके है। हम्म। और अभी जब सोलह हज़ार की जॉब पे आ गए थे तो जो पार्टनरशिप वाला चल रहा था वो फिर ठीक है।
वो फिर धीरे धीरे वो मेरा ख़त्म हो गया था, एंड हो गया था उसका।
हम्म हम्म।
तो वहाँ पे जॉब कर रहा था मैं, पर मैं सीख रहा था, सीख रहा था मीन्स मैंने यू ऐसे कहीं कोर्स नहीं लिया, कहीं कुछ ऐसा नहीं किया, मैंने यूट्यूब से कर करके कर करके सब सीखा है।
हम्म। काम कर करके इसी का। हम्म।
बाकी जो ब्रदर इन लॉ है मेरे इस टाइम बड़े, उनसे सीखा है, उन्होंने बहुत हेल्प किया है, ऐसा नहीं है, सिखाया काफ़ी, जो भी इशू होता था वो बताते थे, मना कभी नहीं, तो उनसे सीखा है।
ठीक है। हम्म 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 हम्म
प्लस उसके बाद धीरे धीरे मैंने वेबसाइट बनाना सीखा ब्लॉगर पे, फर्स्ट टाइम ब्लॉगर पे मैंने वेबसाइट बनाई, फ्री ब्लॉगर पे, फ्री ब्लॉगर पे बनाई।
हम्म हम्म। फ्री ब्लॉगर पे। हाँ।
फिर मैंने एक बार आपका इवेंट BLOGGING ट्राई किया दिवाली पे, दिवाली पे किया तो मैंने एक वीडियो देखी थी, इफ्ती एस करके है एक, उसकी वीडियो देखी, उसने बताया ऐसे ऐसे करना, मैंने ठीक है।
हम्म हम्म। <laughs> हम्म हम्म
उसमें मैंने क्या पचास इमेजेस मैंने निकाल ली, उसमें था कि भैया alt tag, image alt tag main है, क्योंकि वो सर्चेज में आ जाती है इमेजेस।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मैंने ठीक है, फिर मैंने उस पर काम किया, कुछ बैकलिंक्स बनाए, कमेंट्स बैकलिंक, उस पर चार पोस्टें डाली थी और वो मेरा सेकंड पेज पे आ गया था, आ गया।
हम्म। हम्म। माय गॉड अच्छा।
उससे मैंने कमाए थे ट्वेंटी डॉलर के आसपास थे, बस ये आया था, सेकंड पेज पे थी।
हम्म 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 हम्म।
तो उससे मेरे को बिलीव हो गया कि हाँ BLOGGING में है, ठीक है।
BLOGGING में पैसे हैं। हम्म।
वो छोड़ दिया। फिर मैंने धीरे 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 2017-18 में फिर मैंने ये BLOGGING की जर्नी दोबारा स्टार्ट करी।
हम्म। ठीक है। अच्छा एनएचएआई के साथ साथ ही।
साथ साथ जॉब के साथ साथ मेरा अभी तक रहा, जॉब मैं कर रहा था साथ में, तो साइड बाय साइड सीखते हुए मैं ये करता गया।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
फिर जो मेरी अभी वाइफ हैं, उस टाइम गर्लफ्रेंड थी, तो उन्हीं के साथ फिर मैंने काम स्टार्ट किया Affiliate Marketing का ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने एक ऑफिस खोला छोटा सा, उसमें मैं एक दो बंदे और थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने काम स्टार्ट किया, वेबसाइट बनाई, स्टार्ट किया। मैक्स फर्स्ट एफिलिएट अकाउंट हमारा बना था मैक्स बाउंटी पे, मेरा, मैंने फिर बनाया था अपना।
ठीक है। हम्म।
तो उससे कुछ महीने बाद आई थी सेल एक दो सौ डॉलर की, दो सेल आई मेरी।
हम्म। हम्म।
तो लगा हाँ अब Affiliate Marketing में भी है, कर सकते हैं।
हम्म कर सकते हैं हाँ।
तो वो अकेले जी, तो ब्रदर लोग के साथ नहीं ये अपना हो गया था।
हम्म क्योंकि अकेले कर रहे थे पहले तो ब्रदर इन लॉ के साथ कर रहे थे हाँ। हाँ।
फिर जो वाइफ के साथ जो खोला था ऑफिस, तो वो उनके ब्रदर इन लॉ जो है उनके साथ काम करती थी, वो उनके साथ ही करती थी शुरू से।
हाँ। अच्छा पहले उनके साथ काम करती थी हाँ। फिर तुमने अब हाँ।
मैं उनके साथ था, मैं उनके साथ करता था। फिर मैंने उनके साथ साथ ही अपना अलग करा।
ठीक है हम्म।
फिर मैंने सेकंड अकाउंट बनाया अपना, एक एक्सप्रेस रेवेन्यू है, एक कंपनी है यूएस की, यूएस की एक्सप्रेस रेवेन्यू, यूएस की ही है ये एफिलिएट।
हम्म। कौन सी? ठीक है। हम्म।
तो उस पर बना मेरा अकाउंट, अप्रूव हुआ। बड़ी मतलब बहुत टाइम लगा था उसे अप्रूव होने, क्योंकि वो ना इंटरव्यू लेते हैं।
ओह हम्म।
हाँ, इंटरव्यू लेते हैं आपसे, मतलब वो उन्हीं को देते हैं जो एक्सपीरियंस बंदे होते हैं।
ओके तो इंटरव्यू इंग्लिश में होता है हिंदी में होता है?
इंग्लिश में ही होता है।
तो इंग्लिश बन पा रही थी बात बात?
या मैसेजिंग मेलिंग वगैरह में इंग्लिश ओके, बस कम्युनिकेशन में थोड़ा है इशू, बाकी इंग्लिश तो सीख
अच्छा। हाँ हाँ। तो वो समझते हैं मतलब अगर कम इंग्लिश आती है तो वो हाँ हाँ।
वो हाँ वो ऐसा समझ लेते हैं, अगर उन्हें कुछ होता है डाउट तो समझ जाते हैं।
हम्म हम्म।
ऐसा बस हमें है कि सामने वाले को समझाना मेरे को आता है, मैं उसे लिख देता हूँ मेल, तो वो अप्रूव हो गया था मेरा अकाउंट।
हम्म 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 हम्म
जब से फिर वो हुआ मेरा अप्रूव 2019 में, 19 में वो अप्रूव हुआ, उसको फिर उस पर काम किया हमने।
हम्म हम्म।
उस पर मैं अलग करा था, जो वाइफ थी वो अलग अपने भाई के साथ कर ही रही थी।
ठीक है ठीक है।
तीन महीने बाद करते करते काम हमें लगा कि क्या ही बंदे होते हैं कि छोड़ देते हैं जी, तीन महीने हो गए, छः महीने हो गए, या सेल ही नहीं आ रही, या एडसेंस से कुछ हो नहीं रहा, कोई सेल नहीं आई।
हम्म। हाँ। हाँ। तो छह महीने तक कोई सेल नहीं आई? हाँ।
फिर एक दिन आई एक सेल वन ट्वेंटी, छः महीने बाद वन ट्वेंटी डॉलर की।
अच्छा छह महीने बाद। हाँ। ओके।
तो मैंने कहा ठीक है, और खुश, रात को देखी क्योंकि यूएस में ट्रैफिक रात को आता है, तो रात को देखा मैंने, वो खुश हो गया, वरना नींद भी आई नहीं रही थी।
हाँ। <laughs>
<laughs> ऐसा हुआ था मैंने कि मतलब जो वर्क हमने किया था इतने टाइम से वो उसका रिजल्ट आ रहा था। फिर हमने किया धीरे धीरे, फिर मेरी जो फर्स्ट मंथ की जो इनकम आई थी उससे वो है टू एटी फाइव डॉलर, वो आई एफिलिएट की, पूरी एफिलिएट फुली ऑर्गेनिक, और सारा ऑर्गेनिक था।
हाँ हाँ हाँ। ठीक है। पूरी एफिलिएट है। हम्म और ये सब ऑर्गेनिक है हाँ हाँ हम्म हम्म।
मैंने आज तक ऐड चलाया ही नहीं, ऐड गूगल ऐड या फेसबुक कुछ नहीं चलाया।
हम्म। कुछ नहीं चले हाँ।
मैं ऑर्गेनिक पे ही डिपेंड हूँ आज तक।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद फिर हमने नेक्स्ट मंथ फिर दोबारा मतलब वही प्रोसेस दोबारा चलता रहा। फिर उस वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हो गई एफिलिएट की।
हम्म।
एफिलिएट नेक्स्ट मंथ फिर मैंने 500 प्लस डॉलर इनकम वो मैं आपको दिखा दूँगा, एक वो सारी रिसिप्ट है पेमेंट की।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद धीरे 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 ट्वेंटी ट्वेंटी में जो अब लॉकडाउन लगा था मार्च में, उसके बीच मार्च में, मई को मैंने फिर जो दूसरी जॉब स्टार्ट करी।
हम्म। हम्म हम्म।
उससे पहले मैंने एक एस कंपनी में भी जॉब स्टार्ट करी थी चार महीने।
हम्म हम्म।
वहाँ पे मतलब सीखा, वहाँ पे भी सीखने को मिला। फिर मैंने छोड़ के मैं वापस रेलवे में आ गया, नेशनल हाईवे को फिर वहाँ से कंपनी में गया, फिर रेलवे एन वाला छोड़ा मैंने 2019 में नवंबर में।
हम्म। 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 अच्छा एनएचआई वाला भी छोड़ दिया था? हम्म हम्म।
उसके बाद फिर मैंने प्राइवेट कंपनी ज्वाइन करी एस वाली।
एसईओ वाली हम्म।
चार मंथ वहाँ पे मैंने जॉब करके फिर मुझे मतलब सही लगा नहीं कि क्योंकि कंपनी में जॉब करना मेरे बस की हाँ फिर हुई नहीं।
हम्म। हम्म। जब कमाने भी लग जाते हैं ना तो फिर होता नहीं है। हाँ।
तो मैंने कहा ठीक, मैंने इससे ज़्यादा तो मैं कमा ही रहा हूँ।
हम्म।
तो मैंने फिर चार महीने बाद छोड़ के मैंने कहा इससे बढ़िया मैं अपनी कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब जो एज अ पी ए में लगा वहाँ पे इंटरव्यू रेलवे में I T O तो वहाँ पे लगा, वहाँ पे मेरी सैलरी थी ट्वेंटी वन थाउज़ेंड।
हम्म। रेलवे में। हम्म। हम्म। ठीक है।
वहाँ पे ज्वाइन करने के बाद वहाँ पे एक्चुअली सैटरडे संडे छुट्टी थी। यहाँ एन एच I में नहीं था मेरा, सिर्फ संडे होता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ पे सैटरडे संडे भी बाकी और भी छुट्टीज़ मिलती थी, तो मैं बाकी वर्क अपना घर पे वो भी कर लेता था।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ से स्टार्ट हो गया ट्वेंटी टू में और ट्वेंटी ट्वेंटी में मेरी जो इनकम पे एकदम हाइक हुआ एफिलिएट की, वो आई seventy seven hundred dollar affiliate का पहली बार।
हम्म। My God ये इतनी बड़ी पहली बार आया था। हाँ।
मतलब फाइव थाउजेंड आया, फिर उसका सेवेंटी सेवन, मतलब मेरा इतना टू थ्री मंथ तक यही रेवेन्यू रहा।
हाँ। My God हाँ।
फिर उसके बाद मतलब दिल एकदम खुश हो गया कि अब तो भाई यही है।
हाँ। यही करना, यही ज़िंदगी है।
उस टाइम था गवर्नमेंट जॉब का भी था कि मेरे को अभी कर ही रहा था मैं तैयारी, प्रिपरेशन कर रहा था गवर्नमेंट जॉब की, पर रिटर्न नहीं निकला, कहीं पे कुछ रह गया, ऐसा रह गया था।
हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
वो करते करते मुझे अब हो गया था दो साल होने वाले थे अप्रैल में, लास्ट अप्रैल जो था।
हम्म हम्म।
फिर मैंने अप्रैल में वहाँ से भी रिज़ाइन कर दिया जब मेरी इनकम, फिर मैंने BLOGGING भी स्टार्ट कर दी साथ में एक्सपायर्ड डोमेन्स पे।
हम्म हम्म। अच्छा एक्सपायर्ड डोमेन पे हाँ।
फिर मैंने, हाँ मैंने सुना एक्सपायर्ड डोमेन का।
हम्म।
फिर मैंने एक कोर्स भी लिया था, एक है अभिलाष रंजन, उनका कोर्स लिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें सीखा मैंने एक्सपायर डोमेन पे, मतलब कैसे रिसर्च करना है, कैसे निकालने हैं, वहाँ से सीख के फिर मैंने बहुत रिसर्च भी करी।
हम्म। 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 हम्म।
फिर मैंने एक डोमेन लिया बारह हज़ार रुपये का, एक्सपायर डोमेन, वो किसी कंपनी का था, उस पर कोई कभी एडसेंस नहीं चला, कुछ नहीं, एक कंपनी थी ऐसे राइटिंग कंपनीज होती है ना वो।
हम्म। ठीक है। ओके। हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो उसको मैंने विद इन, जब मैंने स्टार्ट किया उसको थीम में इंस्टॉल कर दी, ब्लॉग डाले, विद इन ट्वेंटी डेज में हंड्रेड डॉलर मेरे एडसेंस से बन गए थे विद इन ट्वेंटी।
हम्म। हम्म।
वहाँ से मुझे फिर एक्सपीरियंस हो गया एक्सपायर डोमेन का कि इसके क्या वैल्यू है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और उस BLOGGING से मैंने फिर नेक्स्ट मंथ मेरी पाँच सौ डॉलर हो गई।
हम्म।
अगले मंथ वो हो गए सौ डॉलर, वो बीस दिन में ही हुए थे क्योंकि वो मैंने मंथ के मिड में ही स्टार्ट किया था।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ।
तो वो भी सौ डॉलर, फिर अगले महीने पाँच सौ डॉलर, फिर ग्यारह सौ, फिर ग्यारह सौ पचास आए थे।
My हाँ।
फिर वो मेरे ना एक इशू आया होस्टिंग का।
हाँ।
होस्टिंग का इशू आया मेरा था नेम चीप पे होस्टिंग, वो भी शेयर्ड।
हाँ। हाँ।
उस टाइम मुझे नॉलेज थी नहीं, मुझे लगा क्योंकि एफिलिएट करा था मैंने, उसमें बल्क में ट्रैफिक नहीं आता है, कम ट्रैफिक में वो रेवेन्यू अच्छा दे जाता है एफिलिएट, तो वहाँ पे वो बल्क में आया ट्रैफिक, मेरी साइट डाउन चली गई, तो वहाँ से वो रैंकिंग डाउन हो गई, तो वो फिर डोमेन डाउन हो गया होस्टिंग की वजह से।
हाँ। हाँ। उसमें ट्रैफिक ज़्यादा आता नहीं है हाँ। हम्म। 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 तो अभी होस्टिंग कौन सी अगर बोलोगे?
होस्टिंग मैं बोलूँगा, फिर मैंने लिया, मेरे जो ब्रदर इन लॉ ने भी बताया मुझे, वो भी यूज़ कर रहे थे। फिर होस्टिंग करके क्लाउड,
अच्छा होस्टिंग सीधे क्लाउड पे चले गए।
सीधा क्लाउड पे
तो भाई एक और एग्जांपल है हमारे पास कि होस्टिंग बहुत ज़रूरी है, एक ख़राब होस्टिंग की वजह से साइट डाउन हो गई।
मेरी।
इसीलिए क्या है ना कि नए बंदा कोई भी होता है, मैं उसको बोलता हूँ भाई आंख बंद करके आप होस्टिंगर ले सकते हो। ये हमारे पास लाइव एग्जाम्पल है किशन। और अगर आप एक ब्लॉग बनाना चाहते हो तो कैसे ब्लॉग बनाना, अगर आप अभी तक इंप्रेस हो किशन से और ब्लॉग बनाना चाहते हो तो free blogging course part two या फिर आई बटन पे हम लिंक दे देंगे कि कैसे आपको एक इंटरनेशनल ब्लॉग बनाना है। एंड अगर आपको होस्टिंग लेनी है तो मैं होस्टिंग का रिकमेंड कर रहा हूँ, काफ़ी Affordable Hosting है। उनका प्रीमियम प्लान लोगे तो बहुत सौ वेबसाइट तक वहाँ पर होस्ट कर सकते हो। और अगर आप मेरी अफिलिएट लिंक और Coupon Code जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया है उसका यूज़ करोगे तो आपको और ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरा अफिलिएट लिंक यूज़ करके अगर आप होस्टिंग लेते हो, कोई सी भी होस्टिंग लेते हो, तो हमें इनवॉइस ज़रूर ईमेल करें, कुछ ना कुछ गुडीज हम आपको ज़रूर देंगे। भाई सॉरी, हम आगे कहानी।
फिर उसके बाद ये काम चलता गया हमारा। उसके बाद ये फिर मैंने एक और एक्सपायर डोमेन लिया, एक और, एक और लिया।
कौन सा एक्सपर्ट में? एक और, अच्छा हम्म हम्म।
फिर मैंने, मैंने एक्सपायर एक्सपीरियंस हो गया था, खून वो है ना, एक चीज़ पहले चख लो, अगर वो अच्छी लग जाए भाई अब तो फिर वो लेनी है।
अच्छा, खून खून चख लिया, हाँ। हाँ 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 हम्म
फिर मैंने एक और लिया और उसके साथ साथ फ्रेश डोमेन भी लिया। मैंने दोनों को एक्सपीरियंस करना था कि फ़र्क क्या है।
ओके, फर्क क्या है? हम्म
फिर मैंने एक और लेके उस पर चलाया,
हम्म बता, फिर दोनों पे काम करना चालू किया सेम।
दोनों पे काम किया सेम, एक्सपायर पे भी और फ्रेश पे भी।
हम्म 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 ठीक है, कितने का था वो एक्सपायर्ड में?
फ्रेश मैंने दो लिए, एक्सपायर मैंने एक ही लिया था। तो एक्सपायर डोमेन वो मेरा था सोलह हज़ार रुपये का, वो ऑक्शन में लिया था।
सोलह हजार, ठीक है, हाँ। हम्म
लेके वो जब मैंने डब डाला, मैंने वो वन मंथ बाद उसे स्टार्ट किया था लेने के।
हम्म हम्म
तो उसको करते करते पहले शुरू में तो आए थे मेरे ऐसी सौ डॉलर प्लस एक सौ सत्रह ऐसे आ रहे थे।
हम्म हम्म
फिर मैंने उसको, जब मैंने उसकी भी होस्टिंग मैंने चेंज करी, क्योंकि मैं पता लग गया था मुझे होस्टिंग का इश्यू इस पर भी आ जाएगा, तो मैंने होस्टिंग उसको फिर क्लाउड सर्वर पे ही होस्टिंग कर पे, हाँ वो कर, उस पर डाल दी।
हम्म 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 होस्टिंग करके क्लाउड, हाँ। हम्म हम्म हम्म
आज भी वो उसी पे ही है। उससे करते करते फिर अब विद इन मेरे को मेरे ख्याल से थ्री टू फोर मंथ ही हुए होंगे उस वेबसाइट को चलाए हुए।
हम्म हम्म हम्म
तो अभी इस मंथ, लास्ट मंथ का रेवेन्यू है मेरा आठ हज़ार डॉलर एडसेंस और यूएस का ट्रैफिक fully ऑर्गेनिक, organic
माय गॉड, सिर्फ तीन महीने में पूरा यूएस का ट्रैफिक है और ऑर्गेनिक ट्रैफिक है। और मैं शॉक्ड था जब इसने बताया 267 डॉलर का आरपीएम है, मतलब इतना ज्यादा आरपीएम भाई, तो इस 300 प्लस भी जाता है।
three three hundred plus भी जाता है।
तो ये इंटरनेशनल BLOGGING पे काम करने का फायदा है। और भाई तो चैंपियन हो गया तीन महीने में।
<laughs> अब इतना एक्सपेंस है, अगर मैं एक्सपायर डोमेन ले लूँ तो एक महीने में मैं आराम से।
भाई साहब ऐसे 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 बंदे बैठे कि एक महीने में आप, पर ये चीज है कि अच्छा कुछ लोग है ना यहाँ पर थोड़ा सा इंस्पायर होकर अचानक से एक्सपायर्ड डोमेन वगैरह खरीदने लग जाएंगे।
नहीं नहीं
एक्सपीरियंस क्योंकि है ना भाई का, भाई ने पहले Affiliate Marketing करा था, उसमें भी BLOGGING के थ्रू Affiliate Marketing करते थे, वो एक्सपीरियंस था, ठीक है।
BLOGGING
प्लस इन्होंने और भी पहले BLOGGING कर रखी है, फिर एक्सपायर्ड डोमेन पे आए। जो बंदा
ऐसा नहीं है मेरे ब्लॉग डाउन नहीं हुए, बहुत चलाए हैं मैंने, वो चले ही नहीं। एक्सपायर्ड डोमेन मैंने एक और लिया था, जब सबसे पहले मैंने एक सर्च करके लिया था तो उसमें क्या हुआ, मैंने गलती से एक फाइवर से लिया था वो किसी बंदे से सर्विस ली थी चार सौ रुपये की।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
तो उस टाइम मैंने कोर्स वोर्स नहीं लिया था, जो उसमें मेरे को पता नहीं था कैसे लेना। मैंने फाइवर पे सर्च किया, दिखा दिया, उसने कहा हाँ भाई चार सौ रुपये दे दो, मैंने दे दिए।
हम्म।
उसने मेरे को डोमेन दे दिया, वो मैंने बना दिया, सब थीम वीम लगा के सब कर दिया, उस पर ब्लॉग डाले, करीब हमारे सौ से प्लस ब्लॉग चले गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मैंने, मेरा एक दोस्त है तो उनके साथ किया था, तो वो ब्लॉग राइटिंग करते थे मैं, तो वो पता लगा बाद में वो गूगल ने पेनलाइज कर रखा है ये।
हम्म। हम्म। पेनलाइज कर, हाँ। तो ये और है कि भाई जरूरी नहीं है कि एक्सपायर्ड डोमेन आप लो, फेल भी हुए हैं, जैसे भाई बता रहा है फेल भी होते हैं, तो थोड़ा सा BLOGGING का एक्सपीरियंस जरूरी है, इसलिए आप Free Blogging Course वाली सीरीज भी हमारी जरूर देखें।
हाँ
और पॉइंट है कि एक्सपीरियंस जरूरी है, ऐसा नहीं कि आपने एक्सपायर्ड डोमेन लिया और आपका सक्सेसफुल हो जाए, एक्सपीरियंस के बाद भी फेल हुआ तो ये सारी चीजें ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको लगता है कि एक्सपायर्ड डोमेन से रिलेटेड एक पूरा कोर्स बनना चाहिए तो प्लीज आप कमेंट करें, क्योंकि यार ये पता नहीं क्या अजीब सी चीज आ गई है और ऐसा लग रहा है एक्सपायर्ड डोमेन हाथ लगा और पैसा छम छम छम।
बहुत, हाँ अगर आपके पास Investment है और आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि जरूरी नहीं वो एक्सपायर्ड डोमेन आपके लिए काम करे या ना करे, तो अगर Investment है जिसके पास, अगर उससे पैसा कमाना है तो वो परफेक्ट है।
हाँ। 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 और इंटेलिजेंट काम भी किया ना, इंडिया टारगेट नहीं किया, सीधे यूज किया।
इंडिया मैंने आज तक टारगेट
अच्छा इंडिया क्यों टारगेट नहीं किया?
पोटेंशियल नहीं है, इतना पोटेंशियल है ही नहीं।
अच्छा ओके, तो सीधा यूएस पे चले गए थे।
मैंने शुरू से Affiliate Marketing भी यूएस, only US, US, UK, Canada, ब्राजील, ब्राजील भी है, ब्राज़ील हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया, ये हैं अच्छी अच्छी कंट्री हैं जहाँ पे एफिलिएट जो मोस्ट जाता है यूएस से जाता है, यूके से जाता है, तो वो भी है, वहाँ से भी मतलब लाखों में है।
हाँ। हाँ। अच्छा ब्राजील में अच्छा आता है। हम्म। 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 तो ऐसे ही अभी तक एक वीडियो हम करणदीप का डाल चुके हैं जो ऑस्ट्रेलिया से एक क्लिक पर उसको दस हजार रुपए मिल रहे हैं एडसेंस से, ठीक है। वो तो
हाँ मिलता है। एक्चुअली मेरा जो सीपीसी गया हुआ है यूएस इनका, एक क्लिक से तीन तीन डॉलर गया हुआ है मेरा, ढाई से तीन डॉलर
है ढाई तीन डॉलर इसका आया दस हजार रुपए, है ना, ऑस्ट्रेलिया से कर रहा है वो अभी पब्लिश।
रुपये। वो तो फिर तो वो आपका आपकी नीड्स पे भी डिपेंड करता है।
हाँ, फाइनेंस निश पे, फाइनेंस और क्रिप्टो करेंसी पे कर रहा था वो।
फाइनेंस जो मेरा अभी ये जो एट थाउजेंड डॉलर है, ये एक्चुअली मेरा एक कीवर्ड था, वो फाइनेंस से ये क्लेम वगैरह होता है ना, फाइनेंस से रिलेटेड था, तो वो रैंक टॉप में, तो उस पर मेरे को सबसे ज़्यादा सीपीसी और आरपीएम तो आपको पता ही है।
हाँ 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 ओके ठीक है। हाँ तो वो वो वीडियो आपको लिंक में मिल रहा होगा करणदीप का, अगर आपने नहीं देखा तो देखो, वो भी ऑर्गेनिक ऑस्ट्रेलिया में कर रहा है बेसिकली। तो ऑस्ट्रेलिया से एक क्लिक से उसको सौ दस हजार रुपए मिल रहे हैं, सौ डॉलर नहीं, सॉरी मैं गलत बोल रहा हूँ। तो मैं पागल हो गया सुन के, मैंने कहा भाई ये क्या हो रहा
अब एक आपकी वीडियो थी, वो दो दो लोग आए थे, है ना, गुप्ता जी।
है। हाँ गुप्ता जी,
तो उन्होंने एक बात कही थी, मैंने नोटिस की थी कि गूगल एक समुंदर है, वो आपकी मर्जी, आप कितनी बाल्टी निकालते हो उसमें से।
हाँ। हाँ।
तो यही वो कुछ बहुत अच्छी बात थी वो, तो वही मैं कर रहा हूँ।
<laughs> यस यस यस, बहुत बड़ा समंदर है।
<laughs>
और पता है क्या है ना कि मैं ये यूट्यूब चैनल चलाने का एक फ़ायदा जो मुझे हो रहा है तुम्हारे जैसे लोगों से मिल रहा हूँ, नहीं तो मैं जब काम कर रहा था ना, मुझे एक ही तरीका पता था कि यार ऐसे ही हो सकता है, और कोई दूसरा तरीका बताता था ना, मुझे लगता था फ्रॉड है, समझ रहे हो ना। पर फिर ना जब यूट्यूब बनाया, यूट्यूब में बेसिकली लोगों से मिलने लगा, तो मुझे रियलाइज हुआ यार ये वाकई में समंदर है।
जी जी।
और इसी से रिलेटेड मैं एक वीडियो भी बना चुका हूँ कि 21 तरीकों से एक सिंगल ब्लॉग से आप कैसे पैसे कमा सकते हो। लोगों को विश्वास नहीं हो रहा, वो भी आई बटन में आपको लिंक दिख रहा होगा। भाई इत, इतनी पोटेंशियल है, इतनी पोटेंशियल है।
बहुत पोटेंशियल है।
जैसे फॉर एग्जांपल एक्सपायर्ड डोमेन ही है ना, अगर तुम लोगों का ने आके लाइव मुझे सारी चीजें दिखाई तो मुझे विश्वास हो रहा है।
जी जी, ये ये हाँ, कोई विश्वास भी नहीं करेगा, फेक है।
अदरवाइज मैं अगर कोई, कोई दूसरा बोल रहा था ना, मैं कहता यार फेक है, बेकार है, ठीक है। तो ये भी एक अलग ही कहानी चल रही थी जो मैं 2013 से BLOGGING कर रहा हूँ, मुझे पता ही नहीं थी। तुम सोच रहे हो 2013 से मैं BLOGGING कर रहा हूँ, मैंने कभी एक्सपायर्ड डोमेन पे काम ही नहीं किया। और जो मैं एक किस्सा बता रहा था अभी इसको कि जैसे गुप्ता जी आए थे ना, तो मैंने क्या हुआ कि एक्सपायर्ड डोमेन वाला जब पता चला कि यार एमपीएनआरसी बहुत पैसा कमा रहे हैं, तो मेरे पास गुप्ता जी आए, तो उन्होंने मैंने मैंने बताया कि मैंने एक एक्सपायर्ड डोमेन ले लिया पचास हजार रुपए का और वो फेल हो गया, ठीक है, उसमें कुछ नहीं आ रहा है, जीरो रुपीज आ रहा है।
जी।
गुप्ता जी कह रहे हैं कि कितने में दोगे, कह रहे बताओ पचास हजार, कह रहे ले लो, उसके ऊपर कितना लोगे। तो जब वो बोलने लगे कितना लोगे, मैंने कहा नहीं बेच रहा मैं, ठीक है।
<laughs> मैंने
और अभी से बात हो रही थी, अभी से बात हो रही, कह रहे मेरे को बेच दो, मैंने कहा मैं नहीं बेचूंगा।
<laughs> मैं ले लेता हूँ। <laughs> मैं काम कर दूँ उस पर।
<laughs> मैंने कहा मैं नहीं बेच रहा। तो पॉइंट है कि एक्सपायर्ड डोमेन की अलग ही दुनिया है, अलग ही लोग हैं यार।
एक्चुअली मैंने अभी लास्ट लिए हैं दो डोमेन जो काफ़ी है, एक फोर लाख का लिया है जी, और उस पे चार लाख वाले पे मैंने कर दिया, वो ट्रैवल नीच का है।
चार लाख का काम चालू कर दिया क्या उसमें? ओके, तो यूएस रहेगा, हाँ
हाँ, यूएस। अब मैं उसको ग्लोबल टारगेट करूँगा।
हम्म
मेन जो उस डोमेन की कंट्री थी वो यूएस थी।
ठीक है,
हाँ, और वो रैंक भी है फर्स्ट पेज पे, रैंक भी हो गया।
हम्म रैंक भी हो गया।
फर्स्ट आर्टिकल डाला, सिर्फ एक आर्टिकल डालते ही रैंक है वो।
My God, ठीक है, हाँ
बीइंग गूगल दोनों में है, मतलब कहीं भी सर्च करोगे टॉप टेन में आएगा ही आएगा, और स्निपेट में है।
ओके ठीक, हाँ। तो अब देखो एंट्री लेवल थोड़ी सी टफ हो गई। अब जैसे भाई बता रहे हैं, भाई ने स्टार्ट है ना कम से किया था सोलह हजार पे, अब उसमें इतनी पोटेंशियल नहीं होगी। अच्छा चार लाख वाला जो डोमेन लिया उसमें पूरी रिस्क थी ना कि वो फेल हो सकता था।
हाँ, मैंने ये उस टाइम ये मुझे एक्सपीरियंस तो हो चुका था, पर मैं ये रिस्क का भाई आगे चले ना चले।
हाँ ये पूरी रिस्क है भाई, चार लाख का अगर आप कोई डोमेन खरीदने की कोशिश करते हो तो पूरी रिस्क है कि वो पूरा का पूरा फेल हो सकता है। भाई पैसे कमा रहे थे तो इसमें इन्वेस्ट कर रहे थे। मैं अभी भी चार लाख का डोमेन नहीं लूंगा।
इवन मैंने एक और लिया है अभी, उसके बाद एक और लिया है।
एक और ले लिया, कितने का?
हाँ, साढ़े पाँच plus <laughs> मैं तो पीता रहूंगा।
my God, अब इसको तो खून लग गया है ये। <laughs> ठीक है तो अब एक चीज़ और है तो अगर आपके पास अगर अभी नहीं है तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि प्लीज़
हाँ मैंने मैंने जो आपको बताया था कि मैंने दोनों एक्सपायर्ड और न्यू दोनों स्टार्ट करे थे।
हम्म
तो एक्सपायर्ड में क्या इंस्टेंट आपको मिल जाएगा और फ्रेश में क्या है मिलेगा, थोड़ी मेहनत है उसमें, टाइम लगेगा पर मिल जाएगा उसमें भी, उसकी भी गारंटीड है।
हम्म मेहनत हाँ। यही है यही है उसमें भी गारंटीड है पर कोई काम नहीं करता ना।
हाँ ये है कि क्योंकि पेशेंस नहीं
पेशेंस नहीं है है ना? उनका क्विक रिज़ल्ट चाहिए और नहीं आ रहा है। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि ये भी काम अगर पेशेंस करोगे देखो हमारे तो पूरा BLOGGING से रिलेटेड चल रहा है तो पेशेंस अगर आप रखोगे तो पहुँच जाओगे टाइम लगता है साल डेढ़ साल लग सकता है क्योंकि कितने भी आप वीडियो देख लो कितने भी देख लो किसी के भी देख लो मेरे भी देख लो जब तक खुद हाथ पैर नहीं मारोगे तब तक कुछ नहीं होगा है ना?
तो टाइम लगेगा। हाँ तब तक कुछ नहीं होगा।
मेरे वीडियो देख के सिर्फ़ मोटिवेट होगे सीखोगे नहीं सीखोगे करके ही ठीक है ना?
एक्चुअली मेरे में क्या है, मैं जैसे अगर बैठता हूँ लैपटॉप लेके तो अब मैंने कोई कीवर्ड सर्च कर लिया, अब मेरे को दिख गई साइड है यार ये साइड रैंक कर रही है, और कुछ अब है टॉप टेन में एक नब्बे वाली है और एक बीस वाली भी रैंक कर रही है, तो मेरे में क्या होता है मैं अब उसको पूरे निचोड़ डालता हूँ कि भाई ये रैंक क्यों कर रहा है इतना, उसकी D A P A age क्या है, कैसे आर्टिकल डालें, कब से काम है, बैकलिंक प्रोफाइल क्या है उसकी, मतलब कैसे काम किया है, तो वो मैं नॉलेज, मैं रिसर्चिंग पे सबसे ज़्यादा टाइम देता हूँ मैं।
हम्म। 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 <laughs> हाँ। हम्म। हम्म हम्म। रिसर्च में देखो और ये एक्सपीरियंस के साथ ही होता है करते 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 हैं ना। मैं आज भी रिसर्च ही कर रहा हूँ सारी चीज़ें।
जी जी।
तो मैं वही बाकी लोगों को भी बोल रहा था कि अगर आपको काम करना अगर आपने वेब स्टोरीज पे काम नहीं करा है तो प्लीज़ करें। आपको अगेन बटन दिख रहा होगा आई बटन पे तो वहाँ से आप पूरा एक ब्लॉग बना सकते हैं वेब स्टोरी से रिलेटेड।
वेब स्टोरी पे अभी मैंने स्टार्ट किया नहीं है, पर मैं अभी हाँ बहुत कम कर रहे हैं।
कोई भी नहीं बंदा कर रहा है। जैसे अभी मेरे पास जितने भी सीजनड आदमी है ना जो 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 मेन पैसा मोटा पैसा कमा रहे हैं ना वो वेब स्टोरीज पे काम ही नहीं कर रहे हैं है ना?
हमारे
वेब स्टोरीज पे पता है अभी एक लड़का मुझे मिला वो बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहा है बहुत ज़्यादा। और उसने फिर शेयर किया कि सर आपकी वजह से मुझे वेब स्टोरीज पता चला मैं काम कर रहा हूँ मैं हैरान था यार इतना पैसा कमा रहा है वो ठीक है? तो मैं अभी खुद नहीं कर पा रहा वेब स्टोरी पे काम क्योंकि हम अपने काम में ही बिज़ी हैं है ना?
अपने काम में बिजी है ये।
तो और उसको फिर मैंने बोला आप क्या कर रहे हैं? कह रहे सर मैं अब कुछ लॉन्ग टर्म का सोच रहा हूँ एसईओ की क्लासेस जा रहा है वो। तो उसको एसईओ नहीं आता।
अच्छा अच्छा।
एसईओ नहीं आने के बाद भी वो वेब स्टोरी से पैसे कमा रहा है।
ओ
तो वेब स्टोरी क्योंकि बिल्कुल नया है कम लोग काम कर रहे हैं और जो यूएस को अच्छे तरीके से टारगेट कर रहा है वो पैसे कमा पा रहा है उस उन सारी चीज़ों में।
हम्म उसमें है, मैंने भी एक्स उसमें देखा था कि अभी मतलब कुछ ही हैं ब्लॉग जो काम कर रहे हैं उसमें।
हाँ। हाँ। बाकी जो लोग कर रहे हैं ना Copy paste कर रहे हैं।
हाँ Copy paste वाला ज़्यादा चल रहा है।
और पेशेंस तो है ही नहीं है ना? पेशेंस उसमें भी नहीं है कि आपने फॉर एग्ज़ाम्पल पंद्रह वेब स्टोरी डाली और ट्रैफ़िक नहीं आया। उन्होंने कहा लो कुछ नहीं हो रहा है ना?
जो पंद्रह से कुछ नहीं होगा,
आप शुरू में तो सीख ही रहे हो ना है ना?
सीख ही रहे हैं, वही वही
शुरू में तो आप आपका एक साल तो Investment टाइम होगा कि आपको टाइम तो देना पड़ेगा सीखने से।
टाइम देना पड़ेगा। जी जी
अब ये बताओ भाई अभी कितने जैसे अभी जो काम कर रहे हो तो कुछ एम्प्लॉइज वगैरह हैं?
जी। हाँ मैंने दो हैं जो करते हैं, मतलब ब्लॉग पोस्टिंग का काम रहता है उनका, उनको रिसर्चिंग बता रखा है मैंने, कर रखे हैं वो दो दे रखे हैं।
हाँ। हम्म सारी ट्रेनिंग तुमने दे रखी है।
हाँ मतलब हम फ्रेशर को लेते हैं, उसको सिखाते हैं।
हम्म ओके ऐसा क्यों?
हाँ क्योंकि सीख जाता है और, और थोड़ा ट्रस्टी बंदा होता है ना उसको, और जान पहचान वाला हो जाता है कोई तो उसको रखते हैं उस साथ में।
सीख जाता है अच्छे से। हाँ। हम्म।
और अलग से भी ऐसा नहीं है कि एम्प्लॉई है तो अब वो है कि टेन ट्वेल्व थाउजेंड में क्या, तो उसको फिर मैं अलग से भी हम कराते हैं, उसका भी ब्लॉग स्टार्ट करा देते हैं।
हम्म। हम्म। अलग से मतलब उसका भी स्टार्ट करा देते। ओ my God भाई, इस बात पे तो लाइक बन जाए, इतना दरिया दिल इंसान तो मैंने नहीं देखा यार कि उसका भी स्टार्ट करा दिया।
हाँ, वो भी one two two thousand dollar कमा लेता है
my God. <laughs>
AdSense. अभी उसको भी मैंने जब दिया था एक्सपायर डोमेन लेके दिया था, उसने लिया था।
अच्छा, उसको तुमने ही खरीद के दे दिया था?
नहीं, हाँ मतलब कुछ है उस पहले उसको अर्निंग भी कराई थी, अर्निंग हुई उसकी आपके गैस पोस्टिंग वगैरह के थ्रू करी उसने अपनी, उसकी मेहनत थी क्योंकि नौ से छः हमारे पास जॉब करता है वो करते हैं।
उसको बताया था कि कैसे खरीद? हाँ। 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 हाँ।
उसके बाद फिर घर से अपना अलग, हाँ तो उसके पास था, तो उसके बाद वो Affiliate Marketing भी करता था साथ में अलग से मेरे उस टाइम, मतलब अलग से वो करता था शुरू से ही।
अच्छा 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 अच्छा। ओके, ठीक। हम्म।
कुछ जब वो आया था हमारे पास उसके कुछ के कुछ टाइम से बता दिया था।
तभी करता ही था। ओके, तो आपने भाई लोगों ऐसा लड़का देखा है कि नहीं देखा है जो अपनी एम्प्लॉय की भी पूरी मदद करता है, तो प्लीज़ कमेंट करें, है ना। और अब, अब इसके अलावा जैसे अर्निंग के क्या क्या सोर्सेज हैं, जैसे BLOGGING हो गया।
अर्निंग से एक तो फर्स्ट मेरी थी Affiliate Marketing, एफिलिएट से आती थी, और मैं हेल्थ एंड फिटनेस में ही Affiliate Marketing करता हूँ बस।
हम्म, हम्म, ठीक है।
उसके बाद जब मैंने फिर BLOGGING स्टार्ट करी एडसेंस के थ्रू, वो मज़ा सर दोनों में ही है एक्चुअली।
हम्म, हम्म, तो अब मजा ज्यादा किसमें आ रहा है? दोनों में ही है। हम्म।
क्या Affiliate Marketing में भी
पोटेंशियल क्या लग रही है, जैसे दोनों में काम कर रहे हो तो ऐसा क्या लग रहा है, मोटा पैसा किसमें है?
मोटा पैसा वैसे सर इस टाइम अभी चल रहा है एडसेंस BLOGGING में है काफ़ी, क्योंकि BLOGGING में क्या है आपका एडसेंस है, नहीं नहीं डैड नहीं है, जब तक गूगल रहेगा, वही बात आ गई ना गुप्ता जी वाली, जब तक गूगल रहेगा और ऑर्गेनिक सर्च रहेगा।
हम्म, हाँ। लोग कहते हैं ना BLOGGING इज डेड. अरे लोग कर नहीं पा रहे हैं ना, तो वो बुरा असली में क्या ना, मैं सही बताऊं कि हमारा चैनल चालू होने से पहले मैं थोड़ी सी अपनी तारीफ कर दे रहा हूँ, सॉरी, ठीक है, कि यूजुअली लोग कहते थे कि यार एडसेंस से पैसा कमाया ही नहीं जा सकता, है ना, क्योंकि लोग है ना अफिलिएट मार्केटर वाले आते थे, वो क्या करते थे कि उन्हें अपना कोर्स बेचना होता था, है ना, उस कोर्स में कुछ नहीं होता, वो एक अलग बात है, बट पॉइंट है उन्हें कोर्स बेचना होता था कि यार Affiliate Marketing में हो जाता है कि कम ट्रैफिक में पैसा आ जाता है, वो एड वैड चलवा के वो सारी चीजें कर देते हैं, क्योंकि लोग है ना काम नहीं करते, दस ब्लॉग पोस्ट डालते, ट्रैफिक नहीं आता, वो कह रहे एडसेंस बेकार है, तो Affiliate Marketing का उनका मतलब मैंने एक बंदे को भी देखा है कि एडसेंस इज बुलशिट,
हाँ। जी कोई नहीं। नहीं झूठ है। हाँ कोर्स, और उस कोर्स में होता कुछ नहीं है। ऑर्गेनिक से आता है सर? नहीं, एक्चुअली पोस्ट एडसेंस के लिए आपको पोस्ट कंटेंट डालना पड़ेगा ज़्यादा से ज़्यादा।
मेहनत करनी पड़ेगी पर है ना मोटा पैसा, अगर आप एक बार करना सीख जाओगे उस चीजों को तो जो पोटेंशियल एडसेंस में है भाई साहब वो तगड़ी है।
मेहनत। हाँ अगर अगर आपकी साइट जैसे मैंने जो करा था उसमें मेरी जो पोस्ट थी करीब चार से पाँच हज़ार पोस्ट है, चार से पाँच हज़ार जो लास्ट थी मेरी, जो होस्टिंग की वजह से डेड हुई थी साइट नीचे आई थी डाउन, वो उसमें ऐसी है, पाँच हज़ार के आसपास पोस्ट हैं।
हम्म, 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 हम्म,
अब उसको मेरे को अभी एक साल भी नहीं हुआ लिए हुए तो तो इस पोस्टिंग मेहनत है।
हम्म। हम्म। मेहनत करनी पड़ती है।
अब
इतनी सारी वेबसाइट्स हैं तो उनमें आर्टिकल कितने डालते हो? पर डे का फ्रीक्वेंसी वगैरह क्या रहता है?
सर एक्चुअली जैसे कि हमारे हम पे जो पाँच से छः साइडें हैं वेबसाइट जो BLOGGING एक्टिवली काम चलता है तो उसमें पर डे पर side twenty to twenty five articles डलते हैं
हम्म हम्म जिसमें एक्टिवली काम चला है। हम्म। मतलब 125 के आसपास डेली।
डेली। मतलब सौ से डेढ़ सौ के बीच में रहता है आर्टिकल पब्लिशिंग का।
तो अब तो इतना कंटेंट राइटिंग वगैरह कैसे कर लेते हो? इतने तो एम्प्लॉइज नहीं है तुम्हारे पास में।
एम्प्लॉयज़ तो नहीं है, पर वो ए आई टूल्स होते हैं, स्पिनर टूल्स, स्पिनर का यूज़ करते हैं।
स्पिनर का यूज़ करते ये क्या चीज़ हो गई स्पिनर वगैरह में?
स्पिनर एक्चुअली जो आर्टिकल को रीराइट कर देते हैं आपका, पर हम पेड यूज़ करते हैं, पेड आर्टिकल रीराइटर।
हम्म। ओके तो मतलब क्या हुआ कि दूसरे का कंटेंट लिया और उसमें पेस्ट किया कॉपी करके पेस्ट किया।
दूसरे का कंटेंट लिया, पेस्ट किया, उसको स्पिन करा, मतलब रीराइट करके देता है, हंड्रेड परसेंट यूनिक करता है वो रैंक ऑफ कोर्स.
हाँ। रैंक करता है? तो ये तो पूरा Copy paste हो गया।
सर copy paste है, पर वो एक हम यूज़ करते हैं इंटेलिजेंट टूल मशीन जो है Copy paste, वो है आपके एकदम सौ परसेंट मक्खन बना देता है आपका।
हाँ इंटेलिजेंट Copy paste हो गया है।
मतलब गूगल में अगर आप चेक करोगे तो Copy Paste नहीं दिखाएगा कि आपने इस साइट से कॉपी करा या पेस्ट करा,
हम्म। Copy paste है पर गूगल को नहीं पता चल रहा है कि Copy paste है।
ये Copy paste है
भाई साहब क्या कर रहे हो यार?
और ये पिछले कई सालों से चल रहा है। अच्छा सर, वैसे आप भी ट्राई करो, आपको भी Copy paste करके आप एक नया ब्लॉग बना के।
Copy paste करके। हाँ? यार मेरे को है ना यार ये समहाउ ठीक नहीं लगता है क्योंकि इसका रीजन बता रहा हूँ सॉरी तुम काम कर रहे हो फिर भी कि यार क्या है कि जैसे तुम लोग नए नए काम कर रहे हो मैं पिछले 2014 से काम कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल दीपावली है तो कितने सारे अपडेट्स आए होंगे ना आठ नौ सालों में और किसी भी अपडेट से कभी भी कोई हमारे ट्रैफ़िक पे कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा।
हम्म, हम्म, हम्म।
ट्रैफ़िक वॉल्यूम अगर किसी कीवर्ड का वॉल्यूम ऊपर नीचे होता है तो होता है पर ऐसे अपडेट से फ़र्क नहीं पड़ा।
ऊपर नीचे होता है
तो मुझे लगता है मैं तुम्हारे मेथड पे जाऊँगा ना तो मेरी साइट खराब हो जाएगी।
नहीं सर, हमारी साइड है इतनी टाइम से चल रही है, सालों से, हमारी साइड में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, चल रहा है और अर्निंग भी हो रही है।
कितने टाइम से चल रहा है ये?
सर कुछ नहीं कुछ नहीं, पाँच साल तो है ही, आराम से मेथड फॉलो कर रहे हैं।
पाँच साल से ये पूरा मेथड फॉलो कर रहे
मतलब हम जेन्युइन भी रखते हैं, वो अलग है साइडें, पर जो ये पाँच छः साइड है अपने वो भी चलती हैं, वो ऐसे ही करके चल रही हैं, स्पिन करके पेड पेड टूल से।
हाँ हाँ। वो ऐसे ही करके स्पिन करके और कोई फ़र्क नहीं और मतलब ये जो गूगल अपडेट वगैरह आते हैं उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
नहीं नहीं कोई, बस मेरी एक साइड पे पड़ा था वो होस्टिंग का इशू मैंने आपको बताया था जैसा कि उससे पड़ा था, और बाकी कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
हाँ हाँ। <laughs> ये भाई ने मेरा दिमाग हिला दिया है। अब मैं कुछ नहीं बोल रहा, मैं काम करूँगा नहीं करूँगा, पर मैं इतना ज़रूर बोल रहा कि मेरा दिमाग हिल गया है।
मोस्टली मेरे को अच्छा भी लगता क्योंकि अब राइटर्स तो इतना कंटेंट नहीं प्रोवाइड करा पाएँगे।
125 आर्टिकल अगर तुम लिखवाने लग गए तो तुम्हारा आई थिंक डेढ़ दो लाख रुपए तो राइटिंग का ही खर्चा आ जाएगा, है ना?
आराम से।
तो वो सारा बच जा रहा है।
बस उसमें तो कुछ जो है पेड टूल पे चला जाता है। तो
अच्छा, तो जो तुम्हारे ब्लॉग हैं वो निश स्पेसिफिक हैं कि मल्टी निश हैं कुछ भी?
मल्टी न्यूज़ टाइप के है।
अच्छा, न्यूज़ टाइप के हैं।
हाँ मल्टी रहते हैं सारे। कंट्री है यूएस मगर जो कंटेंट है वो मल्टी है।
हम्म, हम्म। ओके।
एक और बात, एक जो मैंने फ्रेश डोमेन और एक्सपायर डोमेन दोनों स्टार्ट किए थे साथ में तो एक्सपायर डोमेन का तो रिज़ल्ट आ गया था जल्दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो फ्रेश डोमेन था उस पर मेरे को तीन से छः महीने लगे।
ठीक है।
ठीक है उस पर कंटेंट डलता रहा एडसेंस अप्रूव हो गया एडसेंस से भी आ, आने लग गए उस पर पैसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले शुरू में पचास डॉलर महीने के ऐसे आए धीरे धीरे जब वो रैंक करने लग गया धीरे धीरे उसके बाद वो पहुंचा आपका सौ डॉलर प्लस पहुंचा महीने का।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
धीरे जैसे आठ महीने हुए ना उसको तो गैस पोस्टिंग एक गैस पोस्टिंग भी सोर्स अच्छा है बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म। हम्म, तो उससे भी अर्निंग हो रही है।
उससे भी मेरी अर्निंग होती है।
हम्म।
गैस पोस्टिंग से भी two thousand three thousand per month आराम से निकल जाता है।
हम्म। Per month. My God. तो यार अब अब अर्निंग पे ही आ जाते हैं हम कि टोटल कितना अर्न कर रहे हो मंथली?
सर टोटल एस्टिमेट लगा लो हम्म, जैसे एडसेंस से हो गया वो आ गया हाँ एफिलिएट से भी एफिलिएट का क्या थोड़ा नीचे ऊपर होता रहता है तो मान लो टू थाउज़ेंड के आसपास टू थ्री था और आपका दूसरा ये तीसरा गैस पोस्टिंग टू थ्री रहता ही है कभी पंद्रह सौ दो हज़ार तीन हज़ार तक साढ़े तीन हज़ार तक है पहुँचा है।
आठ हजार डॉलर तो तुमने अभी स्क्रीनशॉट दिखा दिया मुझे। हाँ, दो हजार ही हो गए। हाँ, गेस्ट पोस्टिंग से अंदाजा कितना? अच्छा, तो तीन हजार अगर अपन उसका मान ले तो तेरह हजार डॉलर तुम कमा रहे हो
एवरेज मान लो पच्चीस सौ तीन हज़ार है। बारह से हाँ दस से तेरह हज़ार के बीच में रहता है।
भाई साहब, है ना। ये देखो आज, और अभी ऐसा लग रहा है हमें ऐसा देख के कि तुमने जैसे ब्लॉग बनाया तो तीन महीने में ही रैंक हो गया, पर उसके पीछे वाली जो मेहनत है प्लीज उसको काउंट जरूर करें, नहीं तो कोई अभी है ना आ जाए और तीन महीने में रिजल्ट ना आए।
हाँ वो एक्चुअली जब मैं जॉब कर रहा था जब मैंने स्टार्टिंग में करा था मैंने कहा था अपना ब्रदर लोग के साथ कर रहा था। एक्चुअली दिन में मैं जॉब करता था फिर शाम को वहाँ से आने के ट्यूशन जाता था।
हाँ। हाँ।
फिर सुबह चार बजे उठ के पढ़ाई भी करता था और वो फिर एक घंटे में कहाँ एक दो घंटे काम भी करता था।
हम्म।
ये है।
ओ भाई साहब, ये यही जज्बा चाहिए, ठीक है, यही मोटिवेशन चाहिए।
हाँ उसके पढ़ाई भी करता फिर वाइफ वाइफ है वो भी करते थे मेरे साथ में ही।
हाँ।
उनको भी उनके भी एक थे वो कीवर्ड बड़े अच्छे अच्छे ढूंढ के निकालती थी।
ओके।
उनका एक टैलेंट ये है।
<laughs> एक अच्छा कीवर्ड उन्होंने तुम्हें भी निकाल लिया ना ढूंढ के।
उनके जो कीवर्ड होते थे <laughs> हाँ ये है ये है। वो उनके की मतलब ये थे जो कीवर्ड निकाल के देते थे वो सॉलिड सॉलिड होता उससे अर्निंग हमेशा होती ऐसा था।
हाँ। सॉलिड होते थे। ओके, ये लेडी लक सही है यार।
है लक है लकी है।
तुम्हें तो मिल गया, बाकी लोगों से बोल रहा लेडी लक चाहिए।
हाँ। एक और कि जो फ्रेश डोमेन जो मैंने चालू किया था आठ महीने गैस पोस्टिंग भी आने लगी एडसेंस से भी अर्निंग हो रही थी अच्छा चला था वो रैंक भी कर रहा था टॉप में फ्रेश जो कहते हैं कि फ्रेश डोमेन पे बहुत टाइम टाइम लगा आठ से आठ महीने से एक साल लगा मुझे, वो मैंने उससे कमाया।
हाँ। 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 हम्म हम्म हम्म
फिर मेरा है ब्रदर इन लॉ है छोटा वाला, वो भी हमारी जो मेरी इन लॉ फैमिली है वो सारी यही है BLOGGING.
हम्म। इसी सब चीज़ों में। हम्म
तो फिर उन, वो कह रहा मेरे को दे दो आप ये फिर साइड बैग सेल कर दो।
हम्म हम्म।
मेरे मैंने वो सेल कर दी डेढ़ लाख में।
डेढ़ लाख में सेल कर दी, ठीक है।
जी, वो भी कमा रहा है इससे।
तो अब वो कमा रहा है उससे। कितना कमा लेता होगा वो?
वो sir five to seven thousand dollar per month, gas only gas posting है उसका,
guest posting से। My God यार तुम्हारी फैमिली को तो पहले षष्ठ नमन है भाई।
ओनली गैस पोस्टिंग है।
<laughs> सब लूटे पड़े पूरी फैमिली इनकी, साला जीजा सब मिल गए।
और एज <laughs> एजुकेशन उस उसने पढ़ाई में था नहीं, पर माइंडेड है बंदा, पर पढ़ाई उसने नहीं की।
हाँ। बचपन से ये सब दिख जाए ना Affiliate Marketing वार्केटिंग तो कहाँ फिर पढ़ाई करेगा इंसान।
तो वो एक्चुअली जो बड़े मेरे ब्रदर इन लॉ हैं वो आ गए थे, फिर तो उन्हीं की वजह से एक्चुअली ये सारा ये हाँ फैमिली में आ गया।
हाँ। उन्हीं की वजह से एक्चुअली उन्हीं की वजह से सारी चीज़ें पूरी फैमिली सेटल हो गए।
हाँ एक्चुअली मेरे जो फर्स्ट मतलब गुरु माना जाएगा वो वही है ब्रदर इन लॉ, उन्होंने उन्हीं से सीखा है ये सब।
हम्म हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल है ना।
एक्चुअली मैंने अभी अप्लाई किया था इसका चंडीगढ़ हाई कोर्ट मैं जो तैयारी करता था प्रिपरेशन के लिए, वो मेरा हो गया एक साल से ऊपर अप्लाई कर रखा था।
हम्म हम्म
फिर मेरा प्री प्री होता है एक मेन और एक प्री प्री पेपर हुआ था मेरा, तो वो मेरा हो गया था क्लियर, मेरा ना प्री क्लियर हो गया।
हम्म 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 प्री हो गया क्लियर। हम्म हम्म
तो उसके बाद होता है स्किल, स्टेनोग्राफी का स्किल टेस्ट होता है, उसकी डेट थी अभी ट्वेंटी एट अगस्त, तो वो मैंने छोड़ दिया,
हम्म। छोड़ दिया, सरकारी नौकरी को लात मार दी, है ना।
अब नहीं करनी।
अब नहीं करनी।
<laughs> ये आ वो है जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस हो जाते हो आपको चीज़ें पता लग जाती है, बिना एक्सपीरियंस के कुछ नहीं होगा।
अब समझ में आ गया कि तगड़ा पोटेंशियल है इसमें। हाँ। बिना एक्सपीरियंस के कुछ नहीं होता। और पता है एक चीज और भी थी कि जो स्ट्रगल था ना पास्ट का, वो तुम्हारे लिए कुछ बेनिफिट भी कर गया, क्योंकि कई लोग होते हैं ना जिनके पास एक्चुअली उनके माँ बाप के पास पैसा होता है ना, वो स्ट्रगल करते नहीं है, वो ईजी वे ढूँढने लगते हैं, वो चार बजे थोड़ी ना उठेगा, है ना, कि मेहनत करने के लिए।
जी पास नहीं, इजी वे हाँ। <laughs> या
तो ये इसीलिए वो उनकी अलग स्ट्रगल होगी आगे, जिनके माँ बाप के पैसा पास पैसा है ना, उनकी स्ट्रगल आगे अलग होगी कि वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं।
वो आगे यही है।
तो यही सारी चीज़ें हैं। तो भाई मुझे बहुत अच्छा लगा बात करके किशन तुमसे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि बाकी सब लोग भी किशन की स्टोरी देख के इंस्पायर हुए होंगे। अगर आप इंस्पायर हुए हैं तो जय किशन कमेंट ज़रूर करें, तो मुझे पता भी चल जाएगा कि आपने लास्ट तक वीडियो देखा है कि नहीं देखा है। And thank you Kishan, इतना टाइम देने के लिए।
Thank you sir,
गांधीनगर से डेढ़ घंटा ड्राइव करके लड़का आया है, यहाँ तक आया, उसके लिए thank you very much.
thank you sir, आपका भी बहुत बहुत welcome.
तो भाई इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। अगर आप मेरी शक्ल पहली बार देख रहे हैं तो मैं हूं Pavan Agrawal। इस चैनल पर जैसे मैं इंस्पायरिंग पॉडकास्ट तो लाता ही रहता हूं, प्लस हम ब्लॉग रिव्यू करते हैं, जो भी नया ब्लॉगर है यूट्यूब रिव्यू करते हैं, जो नया यूट्यूबर है, और हमारी Free Blogging Course की सीरीज चल रही है, तो वो सब भी चेकआउट करना ना भूलें। अगर आपको ब्लॉग रिव्यू, यूट्यूब रिव्यू में पार्टिसिपेट करना है तो क्या रहना है, कम्युनिटी में एक्टिव रहना है, लोगों की अगर कोई प्रॉब्लम है तो सॉल्व करते रहना है, क्योंकि मेरा मानना है ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.